दोस्तों आज हम पढ़ने वाले हैं multiplication की बहुत सारी टिप्स एंड Tricks पढ़ने वाले हैं। जैसे एग्जाम में सिंप्लीफिकेशन आता है तो सिंप्लीफिकेशन में इस तरीके की multiplication जो आपको दिख रही है यहाँ पे, इस तरीके के multiply के क्वेश्चन बहुत सारे होते हैं जो कि हमें विद इन सेकेंड आना चाहिए। तो हम लेकर के पेन और कॉपी लेकर के बैठ जाते हैं, उसको करते रहते हैं और टाइम हमारा चला जाता है क्योंकि लिमिटेड टाइम हमें वहाँ पे मिलता है। तो इसको करने के लिए फास्ट फास्टली कैसे कर सकते हैं इसको हम, इसके कुछ मेथड्स होते हैं, कुछ Tricks होती हैं, वो हमें सीखना पड़ेंगे और उसके बाद प्रैक्टिस करना पड़ेगी। तो विदाउट वेस्टिंग your time हम देखते हैं यहाँ पे इसको कैसे सॉल्व करेंगे। अब यहाँ पे सबसे पहला टाइप, इसमें बहुत सारे टाइप्स अलग अलग हैं। टाइप्स क्या हैं, वो टाइप्स बना दिए गए हैं, टाइप्स तो कुछ भी नहीं है। लेकिन यहाँ पे सबसे पहला टाइप क्या है हमारा कि अगर जो unit digit मतलब जो पहला डिजिट है, अगर इसका सम कितना हो, अगर इसका सम टेन हो, दूसरा डिजिट है ये सेम हो, जो पहला डिजिट है उसका सम टेन हो और दूसरा डिजिट है तो वो कैसा होना चाहिए, सेम होना चाहिए। तो किस तरीके से ऐसे क्वेश्चन को या ऐसी multiplication को हम किस तरीके से करेंगे, बहुत ही ध्यान से, बहुत ही फोकस से आपको यहाँ पे देखना है। तो क्या करेंगे हम यहाँ पे, सबसे पहले इन दोनों की जो unit digit है इन दोनों की multiply करके आपको लिख देनी है। छः और चार की multiply कितनी हो जाएगी, छः चौक चौबीस हो जाएगी। और यहाँ पे दो ही है दोनों तरफ, तो दो से अगला नंबर कौन सा आता है, तीन। इन दोनों की जो अगला नंबर, नेक्स्ट जो नंबर आता है उसकी multiply करके यहाँ पे लिख देनी है। तो दो की तीन से multiply कितनी हो जाएगी, दो तीन छः हो जाएगा, छः सौ चौबीस हमारा आंसर हो जाएगा। सेम कंडीशन यहाँ करेंगे, जो unit digit है इसकी multiply करेंगे तो सात तिया कितना हो जाएगा, इक्कीस हो जाएगा। अब यहाँ पे भी दो दो ही दे रखा है दोनों तरफ, तो दो से आगे कौन सा नंबर होता है, तीन, इसकी multiply करेंगे दो तिया कितना हो जाएगा, छः, तो यहाँ पे छः सौ इक्कीस। अभी भी बात अगर क्लियर नहीं हुई होगी तो आपको नेक्स्ट क्वेश्चन में यानी इसमें आपको क्लियर हो जाएगी। फिर से क्या करना है, unit digit की multiply करना है, आठ दूनी कितना हो जाएगा, सोलह, और यहाँ पे तीन दे रखा है तो तीन से अगला नंबर कौन सा होता है, चार, तीन चौक कितना हो जाएगा, बारह, तो बारह और सोलह इसका आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं, यहाँ हमें कितना दे रखा है, नौ से एक की multiply करेंगे, unit digit की multiply करते हैं तो एक से नौ की multiply करेंगे, नौ एकम नौ, तो यहाँ पे दो नंबर लिखते हैं, नौ एकम नौ में केवल नाइन हम नहीं लिखेंगे, जीरो नाइन लिखेंगे यहाँ पे, ठीक है। तो अब नेक्स्ट नंबर कौन सा है हमारा, तीन है, तीन से अगला वाला नंबर कौन सा होता है, तीन चौक बारह, तो बारह जीरो नौ ये इसका आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं, यहाँ पे आठ और दो की multiply करना है हमें, तो आठ दूनी कितना हो जाएगा, सोलह, और इससे अगला नंबर चार से अगला कौन सा होता है, पाँच, तो चार पंजे कितना होता है, बीस, तो चार पंजे बीस आ जाएगा, मतलब बीस सोलह इसका आंसर हो जाएगा। यहाँ पे डायरेक्ट करते हैं, छः चौक कितना हो जाएगा, चौबीस, और चार से आगे पाँच, चार पंजे बीस। बताओ डायरेक्ट कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, बहुत ही आसानी से अगर आप प्रैक्टिस कर लें तो आपको देखते ही आप बता सकते हैं इसका आंसर क्या होगा। यहाँ पे देखते हैं नौ की और तीन की multiply करेंगे तो नौ तिया कितना हो जाएगा, सत्ताईस, तीन से आगे कितना आता है चार, तीन चौक कितना आ जाएगा बारह, तो बारह सत्ताईस आ जाएगा। और अगर अब आपको बात क्लियर हो चुकी है यहाँ तक की बात अगर आपको समझ में आई है तो इसका आंसर आपको क्या करना है, कमेंट कर देना है, ठीक है, ये आप कमेंट कर देना। तो आगे इसी टाइप पे बेस्ड कुछ और क्वेश्चन भी देख लेते हैं। जैसे क्वेश्चन अगर इस तरीके का हमें multiply अगर हमें करना हो, 15 से 15 की multiply करना हो तो यहाँ पे भी हमारा सेम हो रहा है। इन दोनों का सम कितना है, इन दोनों को अगर हम प्लस कर लें तो 10 होगा। तो सेम टाइप यहाँ पे भी अप्लाई होगा, मतलब 5 और 5 की multiply करके लिख लेना है, 5 पंजे 25, एक से आगे कितना आता है 2, 1 से आगे 2 आता है तो 1 की 2 से multiply 2 1 2 हो जाएगा, मतलब 225 इसका आंसर हो जाएगा। ये क्या है, ये 15 का स्क्वायर ही तो है, तो 225 हो जाएगा। इसी तरीके से अगर हम 25 का स्क्वायर लें, मतलब 25 गुणा 25 हो जाएगा। अगर आपको नहीं आता है तो कोई बात नहीं, कर लेते हैं इसकी multiply, 5 पंजे 25 हो जाएगा, 2 से आगे कितना आता है 3, 2 तिया कितना हो जाएगा 6, तो यहाँ पे 625 हो जाएगा। सेम आप कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। 35 का स्क्वायर को आप 35 इंटू पैंतीस लिख सकते हैं, तो पाँच का पाँच और पाँच की multiply 25 हो जाएगी, 3 से आगे कितना आता है 4 आता है, 3 चौक कितना हो जाएगा यहाँ पे बताओ, 12 25 हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे 45 का स्क्वायर आप देख सकते हैं, तो 45 का स्क्वायर कैसे निकालेंगे हम, सेम 45 इंटू पैंतालीस करेंगे, 5 की 5 से multiply, 5 पंजे कितना हो जाएगा 25, 4 से आगे कितना आता है 5, 4 पंजे कितना हो जाएगा बताओ 20 25 आंसर आ जाएगा इसका। तो इस तरीके से हम बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। अब जैसे 55 है तो 55 का आप कर लो, 55 का स्क्वायर कितना हो जाएगा, 55 इंटू पचपन, फिफ्टी फाइव इंटू फिफ्टी फाइव हो जाएगा। तो 5 पंजे 25 और 5 से आगे कितना आता है 6 आता है, तो 5 6 कितना हो जाएगा 30, 30 25 हो जाएगा। यहाँ तक अगर बात क्लियर हो चुकी है तो आपको इस क्वेश्चन का आंसर क्या करना है, इसका आंसर आपको कमेंट करना है, ठीक है। Multiply के हम दूसरे टाइप में आ जाते हैं। इसमें अगर टू डिजिट की multiply टू ही डिजिट से करना हो तो कैसे करेंगे, इसके लिए भी अगर आपने इसकी प्रैक्टिस कर ली बहुत ही अच्छे से तो आप विद इन सेकंड कर सकते हैं, लेकिन प्रैक्टिस करना पड़ेगी। आप सोचें कि हम एक ही दिन में साइकिल चलाना सीख जाएं तो आपसे कभी ज़िंदगी में नहीं हो पाएगा, गिरोगे भाई साहब, 15-20 दिन एक महीना तो आपको लगेगा, लगातार चलाना पड़ेगी, उसके बाद ही सीख पाओगे। तो वही चीज़ यहाँ पे भी आपको क्या करना पड़ेगी, आप सोचो कि एक क्वेश्चन दो क्वेश्चन करने के बाद आप पूरी ट्रिक सीख जाओ, आप सोचो अरे अब तो बड़े आराम से multiply हो जाएगी, अरे अब क्या टेंशन है, तो इतना आसान नहीं होगा, उसको आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगी, ठीक है। तो ध्यान देना है यहाँ पे कैसे हम करेंगे। यहाँ पे अगर 42 की multiply 32 से 34 से करना है तो कैसे करेंगे, हमें क्वेश्चन एग्जाम में ये डायरेक्ट क्वेश्चन तो नहीं होता है, सिंप्लीफिकेशन के क्वेश्चन में ये मिक्स करके multiply हमें यहाँ पे करना होती है। तो क्वेश्चन आप बताओ इस तरीके से दे रखा होता है क्या हमें, इस तरीके से क्वेश्चन तो हमें नहीं मिलता है ना।
तो जब इस तरीके से क्वेश्चन नहीं मिलता है तो हम प्रैक्टिस इस तरीके से क्यों करें? क्वेश्चन भी तो ऐसे ही लिखा होता है, तो प्रैक्टिस भी हम कैसे करेंगे? ऐसे ही करेंगे। हम इस तरीके से लिख के प्रैक्टिस बिल्कुल भी नहीं करने वाले हैं, ठीक है। तो इसकी हम प्रैक्टिस भी इसी तरीके से करेंगे, मतलब हम ऐसे ही सीखेंगे, इसको ऐसे नहीं लिखेंगे जैसे हमने अभी लिख के बताया था यहाँ पे। तो क्या करना है आपको, यूनिट डिजिट की यूनिट डिजिट से multiply करना है, ये आपका फर्स्ट स्टेप होगा। तो चार की multiply दो से करना है, चार दूनी कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा। अब हमें क्या करना है, अंदर अंदर की multiply करना है और बाहर बाहर की multiply करना है और आपस में जोड़ देना है, ऐड कर देना है। दो तिया कितना हो जाएगा, छः, और चार और चार की multiply करेंगे, चार चौक कितना हो जाएगा, सोलह, सोलह और छः कितना हो जाएगा, बाईस हो जाएगा। तो इस 22 का यहाँ पे दो लिखना है, ना कि 22 लिखना है, 22 का दो लिखना है और ये वाला हमारा कैरी में दो चला जाएगा। अब हम क्या करेंगे, तीन की चार से multiply करेंगे, तीन चौक बारह, बारह में दो ऐड करेंगे तो ये कितना आ जाएगा, चौदह अट्ठाईस, ये हमारा यहाँ पे आंसर होगा। अभी नहीं आई होगी बात समझ में, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, समझ में ज़रूर आएगी। देखते हैं फिर से कैसे करना है इसको। यूनिट डिजिट की multiply करेंगे, तीन की दो से तीन दूनी कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा। अंदर अंदर की multiply करेंगे, सात तीन इक्कीस, बाहर बाहर की multiply करेंगे, आठ दूनी सोलह, इक्कीस और सोलह कितना हो जाएगा, सैंतीस, सैंतीस का सात, कैरी लगा तीन, और फिर अब हम सात की आठ से multiply करेंगे, सात अट्ठे कितना छप्पन, छप्पन और तीन कितना हो जाएगा फिफ्टी नाइन, तो उनसठ छिहत्तर ये आंसर होगा यहाँ पे। अभी भी अगर नहीं समझ में आया होगा तो फिर से समझने की कोशिश कीजिए। आठ और दो की multiply करेंगे तो आठ दूनी कितना हो जाएगा, सोलह। अब यहाँ सोलह का सोलह नहीं लिखा जाएगा, सोलह का छः लिखेंगे, कैरी यहाँ पे वन लगा। क्या करना है, अंदर अंदर की multiply, चार दूनी आठ और आठ पंजे चालीस, इन दोनों की multiply करने के बाद इसको ऐड करते हैं, चार दूनी आठ हो गया और आठ पंजे चालीस और आठ अड़तालीस, ये वाला कैरी पहले से लगा है अड़तालीस और एक कितना हो गया उनचास, फिर से कैरी एक लगा कितना चार। अब क्या करेंगे, इसकी इसकी multiply पाँच की चार से पाँच चौक बीस और हासिल वाला चार लगेगा तो ये कितना हो जाएगा चौबीस छियानवे, इसका आंसर हो जाएगा। यहाँ पे आ जाते हैं, एक बार फिर से समझने की कोशिश करते हैं कैसे बताया था। पहले पहले नंबर की multiply, यूनिट डिजिट की multiply, सात चौक कितना हो जाएगा अट्ठाईस, कैरी लगा टू, ठीक है, सात छंग बयालीस, नौ चौक छत्तीस, बयालीस और छत्तीस को हमें जोड़ना है तो ये चालीस तीस सत्तर और आठ अठहत्तर हो जाएगा, अठहत्तर दो अस्सी, अस्सी का जीरो, आठ बचा कैरी फिर से लगा, और नौ छक चौवन, और चौवन और आठ कितना हो जाएगा बासठ, तो बासठ जीरो आठ इसका आंसर हो जाएगा। तो I hope ये चीज़ आपको क्लियर हुई होगी, लेकिन कम से कम आप अगर 30 से 40 क्वेश्चन इसी तरीके से खुद से लिख करके प्रैक्टिस करेंगे तो आपके ये माइंड के अंदर सबकॉन्शियस माइंड में पहुंच जाएंगे। तो मल्टीप्लिकेशन के नेक्स्ट टाइप पे चलते हैं, इसको भी हम देखेंगे, अगर प्रैक्टिस कर लेंगे तो बहुत ही जल्दी इसको भी कर सकते हैं। ऐसे नंबर जिनमें चार का गैप हो, अगर इस तरीके की multiply आती है तो आप कैसे इसको करेंगे देखते हैं। जैसे बयालीस है, अड़तीस है, चार का गैप है, तेईस है, सत्ताईस है, इसमें भी चार का है, इसमें भी चार का गैप आपको दिखता होगा, सभी में चार का गैप है। तो इसको कैसे करते हैं, तो आपको ये देखना होगा सबसे पहले कि ये नियर अबाउट किसके है, ये किसके करीब है। ये 40 के करीब दिख रहा है आपको, तो इसको ऐसे लिख सकते हैं क्या, 40 प्लस दो कितना होता है बयालीस, इसको लिख सकते हैं कितना, 40 माइनस का दो, ऐसे लिख सकते हैं। अब आपको ये कुछ जाना पहचाना सा लगता होगा क्योंकि ये फॉर्मूला किसका होता है, ए प्लस बी। ये फॉर्मूला आपने काफ़ी पहले मतलब बचपन में पढ़ लिया होगा। क्या होता है, A plus B, A minus B, A square minus B square. तो बस यही अप्लाई यहाँ पे होने वाला है, ये आप अपने माइंड के अंदर लगाने वाले हैं। तो देखो 40 का स्क्वायर बहुत ही आसान होता है करना, चार चौक सोलह, दो जीरो लगा दो, ठीक है। अब दो का स्क्वायर करेंगे हम माइनस का, दो का स्क्वायर कितना हो जाएगा चार, तो सोलह सौ में से चार अगर माइनस करेंगे तो पंद्रह सौ छियानवे ये इसका आंसर हो जाएगा। सेम ये किसके करीब आपको दिख रहा है, ये 25 के करीब है, इसको 25 प्लस दो और क्या लिख सकते हैं, 25 माइनस का दो लिख सकते हैं आसानी से। फिर से A square minus B square बन गया, मतलब 25 का स्क्वायर कितना होता है 625 माइनस दो का स्क्वायर चार, 625 में से चार माइनस तो 621 आ जाएगा। यहाँ पे देख लो किसके करीब है ये, ये किसके करीब है 15 के, तो 15 माइनस दो और 15 प्लस का दो लिख सकते हैं आसानी से। फिर से यहाँ a minus B, A plus B, A square minus B square, पंद्रह का स्क्वायर कितना होता है 225 माइनस दो का स्क्वायर चार हो जाएगा, तो ये कितना आ जाएगा 221 इसका आंसर हो जाएगा। यहाँ पे आ जाओ आप, किसके करीब दिख रहा है आपको ये, सीधी सी बात है ये 45 के करीब है, तो 45 प्लस दो और ये कितना हो जाएगा 45 माइनस का दो, 45 का स्क्वायर कितना होता है 20 25 माइनस दो का स्क्वायर चार, तो ये कितना हो जाएगा 20 21 इसका आंसर हो जाएगा। और अगर यहाँ तक आप पहुँच चुके हैं और आपको बात समझ में आ चुकी है तो इसका आंसर आपको कमेंट करना है, ठीक है। इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट करना है, और आप नहीं भी करेंगे तो कोई फ़र्क नहीं है उसमें, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, वो आपकी मर्ज़ी के ऊपर डिपेंड करता है आप करें ना करें, ठीक है। फिलहाल इसको समझना ज़रूरी है, प्रैक्टिस करना ज़रूरी है।